Long division करने के लिए दिये हुए इन साथ steps को follow करें. Step 1. Calculate करें कि division bar के बाहर की संख्या division bar के अंदर मौजूद पहली संख्या में कितनी बाहर समाती है. Step 2. Answer को बाहर के उपर रखें. Step 3. Division के बाहर के नंबर को बाहर के उपर मौजूद नंबर के साथ multiply करें. Step 4. Answer को division bar के अंदर मौजूद नंबर के नीचे लिखें, ताकि दोनों नंबर की पहली डिजिट एक लाइन में आ जाए. Step 5. Division bar के अंदर के दोनों नंबर को subtract करें या घटाएं और आंसर को दोनों नंबर के नीचे लिख लें. अगर division bar के अंदर कई सारी बची हुई digits मौजूद हैं, तो उन्हें नए आंसर के नीचे ले आएं. Step 6. नए नंबर के साथ में division process repeat करें. Step 7. अगर कभी ऐसा होता है जब division bar के बाहर का नंबर बचे नंबर में fit नहीं आता, तो उस नंबर को remainder या 6 के नाम से जाना जाता है. उस नंबर के सामने एक R लिख कर उसे अपने आंसर के सामने लिख लें.